नमस्कार, मैं स्वतंत्र कुमार और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल शॉर्ट हैंड टीम पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में चार सौ उनतीस शब्दों के डिक्टेशन को हम लोग लेने वाले हैं। इसे हम लोग दो अलग अलग स्पीड में लेंगे। पहली बार में सत्तर की स्पीड में, दूसरी और आखिरी बार में इसी डिक्टेशन को हम लोग अस्सी की स्पीड में लेने वाले हैं। अगर आपको इस डिक्टेशन के पीडीएफ की ज़रूरत है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन कर लें, क्योंकि ग्रुप में ही मैं इसके पीडीएफ को सेंड करता हूं। तो सत्तर की स्पीड में आपका डिक्टेशन स्टार्ट होगा पाँच सेकंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। श्रीमान जी, भारत में बेहतर उड़ान सेवा के नए दौर का आगाज विवादों और समस्याओं के साथ हुआ है। देश के दो सबसे व्यस्त हवाई अड्डों दिल्ली और मुंबई के आधुनिकीकरण और निजीकरण को कैबिनेट की मंजूरी मिलने से इनके विश्व स्तरीय होने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। दिल्ली के लिए रिलायंस की बोली सबसे ऊंची थी, पर चूंकि तकनीकी सक्षमता में जीएमआर फ्रीपोर्ट की स्थिति बेहतर थी और बाद में उसने रिलायंस की बोली के बराबर राजस्व साझेदारी की हामी भी भर दी, इसलिए दिल्ली हवाई अड्डे को आधुनिक बनाने और इसका संचालन करने की जिम्मेदारी उसे सौंपी गई। मुंबई का जिम्मा जी वी के ए सी एस ए को दिया गया। पहली कंपनी जर्मनी की है और दूसरी दक्षिण अफ्रीका की। ये दोनों कंपनियां दिल्ली और मुंबई में क्रमशः अट्ठाईस सौ और चौबीस सौ करोड़ रुपए का निवेश करेंगी और सरकार के साथ क्रमशः पैंतालीस और अड़तालीस फीसदी राजस्व की हिस्सेदारी करेंगी। रिलायंस के अलावा इस प्रक्रिया पर एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के कर्मचारी संगठन की ओर से सवाल उठाए जा रहे हैं। दोनों हवाई अड्डों के लिए एएआई ने भी बोली लगाई थी। विवाद का दूसरा बिंदु कर्मचारियों की रोजगार सुरक्षा को लेकर है। एएआई को ठेका न मिलने और निजीकरण के दूसरे खतरों से आशंकित नाराज कर्मचारी हड़ताल पर हैं। हालांकि इस हड़ताल का कोई असर विमान सेवाओं पर नहीं पड़ा है, पर मुश्किल यह है कि अगर हड़ताल आगे जारी रहती है तो हवाई अड्डों की साफ सफाई से लेकर बिजली, पानी और संचार की सुविधाएं प्रभावित होंगी और इसका असर अंततः विमान सेवाओं पर पड़ेगा। पैरा हड़तालियों के खिलाफ एस्मा लगाने की संभावना को नागरिक विमानन मंत्री ने खारिज कर दिया है। ऐसा होने की स्थिति में पहले से ही असंतुष्ट वामदलों की नाराजगी और बढ़ जाएगी, इसलिए प्राथमिकता के आधार पर सरकार को इससे निपटना चाहिए। निजी विमान सेवाओं की बढ़ती संख्या के कारण हवाई अड्डों पर बोर्डिंग पास बनाने और सुरक्षा जांच के लिए काउंटर लगाने की जगह नहीं मिल रही है। सबसे व्यस्त हवाई अड्डों पर भी एक ही रनवे है, जिसकी वजह से विमानों को उड़ान भरने या उतरने के लिए लंबा इंतज़ार करना होता है। हवाई अड्डों के आधुनिकीकरण पर बसु समिति ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि यात्रियों की संख्या तेजी से बढ़ रही है, इसलिए हवाई अड्डों का विस्तार व उन्हें बेहतर बनाने की प्रक्रिया को टाला नहीं जा सकता है। इसके खिलाफ हड़ताल का रास्ता अख्तियार कर या अदालत में जाकर पूरी प्रक्रिया को बाधित करने से बेहतर है कि वामपंथी दल और मजदूर संगठन सरकार के सामने अपनी आशंकाएँ रख कर उनके अधिकतम समाधान की कोशिश करें। स्टॉप। दोस्तों, इसी डिक्टेशन को दूसरी बार में हम लोग 80 की स्पीड में लेंगे और आपका समय स्टार्ट होगा पाँच सेकंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। श्रीमान जी, भारत में बेहतर उड़ान सेवा के नए दौर का आगाज विवादों और समस्याओं के साथ हुआ है। देश के दो सबसे व्यस्त हवाई अड्डों दिल्ली और मुंबई के आधुनिकीकरण और निजीकरण को कैबिनेट की मंजूरी मिलने से इनके विश्व स्तरीय होने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। दिल्ली के लिए रिलायंस की बोली सबसे ऊंची थी, पर चूंकि तकनीकी सक्षमता में जीएमआर फ्रीपोर्ट की स्थिति बेहतर थी और बाद में उसने रिलायंस की बोली के बराबर राजस्व साझेदारी की हामी भी भर दी, इसलिए दिल्ली हवाई अड्डे को आधुनिक बनाने और इसका संचालन करने की जिम्मेदारी उसे सौंपी गई। मुंबई का जिम्मा जी वी के ए सी एस ए को दिया गया। पहली कंपनी जर्मनी की है और दूसरी दक्षिण अफ्रीका की। ये दोनों कंपनियां दिल्ली और मुंबई में क्रमशः 2800 और 2400 करोड़ रुपए का निवेश करेंगी और सरकार के साथ क्रमशः 45 और 48 फीसदी राजस्व की हिस्सेदारी करेंगी। रिलायंस के अलावा इस प्रक्रिया पर एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के कर्मचारी संगठन की ओर से सवाल उठाए जा रहे हैं। दोनों हवाई अड्डों के लिए एएआई ने भी बोली लगाई थी।
विवाद का दूसरा बिंदु कर्मचारियों की रोजगार सुरक्षा को लेकर है। एएआई को ठेका न मिलने और निजीकरण के दूसरे खतरों से आशंकित नाराज कर्मचारी हड़ताल पर हैं। हालांकि इस हड़ताल का कोई असर विमान सेवाओं पर नहीं पड़ा है, पर मुश्किल यह है कि अगर हड़ताल आगे जारी रहती है तो हवाई अड्डों की साफ सफाई से लेकर बिजली, पानी और संचार की सुविधाएं प्रभावित होंगी और इसका असर अंततः विमान सेवाओं पर पड़ेगा। हड़ पैरा हड़तालियों के खिलाफ एस्मा लगाने की संभावना को नागरिक विमान मंत्री ने खारिज कर दिया है। ऐसा होने की स्थिति में पहले से ही असंतुष्ट वामदलों की नाराजगी और बढ़ जाएगी। इसलिए प्राथमिकता के आधार पर सरकार को इससे निपटना चाहिए। निजी विमान सेवाओं की बढ़ती संख्या के कारण हवाई अड्डों पर बोर्डिंग पास बनाने और सुरक्षा जांच के लिए काउंटर लगाने की जगह नहीं मिल रही है। सबसे व्यस्त हवाई अड्डों पर भी एक ही रनवे है, जिसकी वजह से विमानों को उड़ान भरने या उतरने के लिए लंबा इंतज़ार करना होता है। हवाई अड्डों के आधुनिकीकरण पर बसु समिति ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि यात्रियों की संख्या तेजी से बढ़ रही है, इसलिए हवाई अड्डों का विस्तार व उन्हें बेहतर बनाने की प्रक्रिया को टाला नहीं जा सकता है। इसके खिलाफ हड़ताल का रास्ता अख्तियार कर या अदालत में जाकर पूरी प्रक्रिया को बाधित करने से बेहतर है कि वामपंथी दल और मजदूर संगठन सरकार के सामने अपनी आशंकाएं रख कर उनके अधिकतम समाधान की कोशिश करें। स्टॉप।